जय श्री कृष्णा दोस्तों, स्वागत है हमारे एक और नए वीडियो में। आज के इस वीडियो में बताऊंगी कि करवा चौथ का व्रत क्यों मनाया जाता है और कौन सी महिलाएं इसे मानती है। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप सब लोगों से यही कहना चाहती हूँ, वीडियो को पूरा देखें और मैं भगवान से यही प्रार्थना करती हूँ इस वीडियो को जो पूरा देखे भगवान उसकी हर एक मनोकामना पूरी करे। तो चलिए वीडियो की तरफ। तो दोस्तों, करवा चौथ का व्रत भारतीय संस्कृति में एक महत्वपूर्ण स्थान रखता है। यह व्रत विशेष रूप से उत्तर भारत के राज्यों में लोकप्रिय है, जहां विवाहित महिलाएं अपने पति की लंबी उम्र और सुखी जीवन की कामना करते हुए इस व्रत को बड़ी श्रद्धा और आस्था के साथ रखती हैं। करवा चौथ का व्रत कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी को किया जाता है। यह व्रत न केवल धार्मिक और सांस्कृतिक महत्व रखता है, बल्कि इसे पारिवारिक और सामाजिक दृष्टि से भी बहुत महत्वपूर्ण माना जाता है। करवा चौथ के व्रत की कथा पौराणिक और लोक कथाओं पर आधारित है। यह कथा पति-पत्नी के रिश्ते की मजबूत नींव, प्रेम, विश्वास और त्याग को दर्शाती है। कथा का मुख्य उद्देश्य यह है कि एक पत्नी अपने पति के प्रति न केवल अपने कर्तव्यों का पालन करती है, बल्कि उसकी लंबी उम्र और स्वास्थ्य के लिए भी समर्पित रहती है। तो दोस्तों, इस कथा की शुरुआत कुछ इस प्रकार से है। प्राचीन काल की बात है, एक समय की बात है जब धरती पर एक वीर योद्धा था जिसका नाम वीरवती था। वीरवती एक सुंदर और गुणवान लड़की थी और वह सात भाइयों की इकलौती बहन थी। अपनी सुंदरता और गुणों के कारण उसकी शादी एक राजा से हुई थी। शादी के बाद वीरवती अपने ससुराल में बहुत ही खुशहाल जीवन व्यतीत कर रही थी। कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी को वीरवती ने पहली बार करवा चौथ का व्रत किया। इस व्रत का महत्व उसे अपनी मां और अन्य विवाहित महिलाओं से पता चला था। व्रत के नियमों के अनुसार वीरवती को सूर्योदय से पहले सरगी खानी थी और फिर दिन भर बिना पानी और अन्न के व्रत रखना था। शाम को चंद्रमा को देखकर अर्घ्य देने के बाद ही व्रत खोला जाता है। भाइयों का स्नेह। वीरवती के सातों भाई अपनी बहन से बहुत प्रेम करते थे। जब वे देख रहे थे कि दिन भर उनकी बहन भूखी प्यासी बैठी है, तो उन्हें उससे सहन नहीं हुआ। भाइयों ने अपनी बहन से कहा, बहन, तुम यह व्रत तोड़ दो और कुछ खा लो। लेकिन वीरवती ने मना कर दिया और कहा, जब तक चंद्रमा नहीं निकलता मैं व्रत नहीं तोड़ सकती। यह सुनकर भाइयों ने अपनी बहन को व्रत तोड़ने के लिए एक योजना बनाई।
उन्होंने एक पेड़ के पीछे एक आईना लगा दिया और उस पर दीपक जला दिए, जिससे ऐसा लगने लगा कि चंद्रमा निकल आया है। भाइयों ने अपनी बहन से कहा, देखो, चंद्रमा निकल आया है, अब तुम अपना व्रत तोड़ दो। वीरवती ने भाइयों की बात मान ली और चंद्रमा समझकर उसे अर्घ्य देकर व्रत तोड़ दिया। तो दोस्तों, व्रत तोड़ने का परिणाम क्या है, हम सब लोगों को जान लेना चाहिए। वीरवती ने जैसे ही व्रत तोड़ा, उसका पति, जो युद्ध के मैदान में था, गंभीर रूप से घायल हो गया। उसे इस बात का आभास नहीं था कि उसने व्रत तोड़ने के कारण यह अनिष्ट हुआ है। जब उसे अपने पति की गंभीर स्थिति के बारे में पता चला तो वह बहुत दुखी हो गई और भगवान से अपने किए के लिए क्षमा मांगने लगी। वीरवती ने अपनी गलती का एहसास किया और फिर उसने पूरे विधि विधान के साथ करवा चौथ का व्रत किया। उसने व्रत तोड़ने के लिए भगवान से क्षमा मांगी और अपने पति के स्वास्थ्य की कामना की। उसकी भक्ति, समर्पण और आस्था को देखकर भगवान ने उसकी प्रार्थना सुनी और उसके पति को पुनः जीवन दान दिया। व्रत की पौराणिक महत्ता। करवा चौथ व्रत की यह कथा विवाहित महिलाओं को यह सिखाती है कि पति-पत्नी के रिश्ते में विश्वास, प्रेम और समर्पण कितना महत्वपूर्ण होता है। यह व्रत यह भी बताता है कि एक स्त्री अपने पति के सुख और दीर्घायु के लिए किस हद तक जा सकती है। करवा चौथ का व्रत केवल धार्मिक कर्मकांड नहीं है, बल्कि यह पति-पत्नी के बीच के प्रेम और सामंजस्य को भी दर्शाता है। करवा चौथ की परंपराएं और रीति-रिवाज। करवा चौथ का व्रत कई रीति-रिवाजों और परंपराओं के साथ मनाया जाता है। व्रत की शुरुआत सूर्योदय से पहले सरगी खाने से होती है, जो सास अपनी बहू को देती है। सरगी में विभिन्न प्रकार के पकवान, मिठाइयाँ और फल होते हैं, जिन्हें खाकर महिलाएं पूरे दिन व्रत करती हैं। सरगी के बाद दिन भर बिना जल और अन्न ग्रहण किए व्रत रखा जाता है। शाम को विवाहित महिलाएं सोलह श्रृंगार करती हैं और करवा चौथ की कथा सुनती हैं। कथा सुनने के बाद महिलाएं चंद्रमा को देखने की प्रतीक्षा करती हैं। जैसे ही चंद्रमा उदित होता है, महिलाएं चंद्रमा को अर्घ्य देकर व्रत खोलती हैं। अर्घ्य देने के बाद पति अपनी पत्नी को पानी पिलाकर उसका व्रत तुड़वाता है। समाज में करवा चौथ का महत्व। करवा चौथ का व्रत न केवल धार्मिक दृष्टि से महत्वपूर्ण है, बल्कि यह समाज में भी विवाहित महिलाओं की भूमिका और उनके समर्पण को महत्व देता है। इस व्रत के माध्यम से महिलाएं अपने पति की लंबी उम्र और सुखी जीवन की कामना करती हैं।
और यह पति-पत्नी के बीच के प्रेम और विश्वास को और मजबूत करता है। वर्तमान समय में भी करवा चौथ का व्रत बड़ी धूमधाम से मनाया जाता है। महिलाएं इस दिन नए वस्त्र धारण करती हैं, सोलह श्रृंगार करती हैं और सामूहिक रूप से व्रत की पूजा करती हैं। करवा चौथ के व्रत के प्रति महिलाओं का समर्पण और आस्था सदियों से बनी हुई है और यह भारतीय संस्कृति का एक अभिन्न हिस्सा बन चुका है। व्रत का संदेश। करवा चौथ का व्रत हमें यह सिखाता है कि पति-पत्नी के रिश्ते में प्रेम, समर्पण और विश्वास सबसे महत्वपूर्ण होते हैं। पति की दीर्घायु और सुख की कामना के साथ किया गया यह व्रत यह भी दर्शाता है कि एक स्त्री के जीवन में उसका पति कितना महत्वपूर्ण होता है। करवा चौथ का व्रत एक ऐसा अवसर है जहां न केवल महिलाएं अपने पति के प्रति अपने कर्तव्यों का पालन करती हैं, बल्कि पति भी अपनी पत्नी के समर्पण को सम्मान देते हैं। अंततः करवा चौथ का व्रत न केवल धार्मिक कर्मकांड है, बल्कि यह पति-पत्नी के बीच के रिश्ते को और भी मजबूत बनाने का एक माध्यम है। यह व्रत भारतीय संस्कृति में पति-पत्नी के बीच के प्रेम, विश्वास और सामंजस्य का प्रतीक है, जो सदियों से चला आ रहा है और आज भी उतनी ही श्रद्धा और आस्था के साथ मनाया जाता है। तो दोस्तों, आज के कथा के लिए इतना ही। भगवान आपकी सारी मनोकामना पूरी करेगा। बस आप कमेंट बॉक्स में जय श्री कृष्णा जरूर लिखें।